अस्सलाम अलेकुम आज के इस वीडियो में जो हम डिस्कस करेंगे चैप्र नमबर 6 एक्सरसाइज 6.2 और 6.2 का अज हमारा लेक्षर नमबर 5A तो समझने वाले कुस्सान है तो थोड़े से जादा ही समझने वाले कुस्सान है तो बहुत ध्यान से आप एक एक कुस्सन को देखेगा इन्शाल्ला आपको चीदे केलियर होगी तो स्टार्ट करते है अपने आज का लेक्षर कुस्सान नमबर 10 हाओ मेनी अरेजमेंट्स कैन भी फॉर्म यूजिंग अल्ड़ लेटर्स ऑफ दा फॉलोविंग वर्ड्स ठीक है जिसके पहला वड़े स्ट्रेटिस्टिक ठीक है अच्छा अगर मैं पुरानी बुक के लिए से बात करू तो यह इंपॉर्टेंट है और एसके इलाबा हम यह देखेंगे कि टूटल अल्फाबेट कितने हैं इसकिь एंदर तो one , two , three , four , five , six seven , eight , nine , ten , γιαनकि जो टूटल अल्फाबेट के अंदर वो कितने हैं टैन इसके बार हमें एंध देखना है कि कौन से alphabet और वो कितने बार repeat हो रहे हैं तो सबसे बढ़े number of s जिसको हमने कह दिया n1 हमारे पास जो ऐसे यहाँ पर three times repeat हो रहे हैं तो इसको हम ले लेंगे three के बराबर ठीक है इसके लाबा हमारे पास और कुछ repeat हो रहे हैं तो number of t 3 हमारे पास कितने x repeat हो रहा है 3 times तो इसको हम जितन बहुतनी खिर है da ak 44 fix लेंगे और शो सुद्सक्रीव हमारे भी हम्हीं कितनी रवार काओ लस् Tiffany Steakloo यहाँ चुल्व और कुछ रिपीट हमारे पास नहीं हो रहा है तो जो उसका फर्मला बनेगा हमारे पास वो क्या बनेगा कि जो टोटल अलफाबैट है इसको हुम लिखेंगे नुमेडेटर में ठीके, यानि कि टोटल अलफाबैट है 10 तो हम लिख देंगे 10 टैन फैक्टोरियल ठीके और डीनोमिणेटर में जितने बार जो रिपीट होगा जिसे के 3 3 और 2 तो डिनोमेटर हम क्या लिखेंगे 3 फेक्टोएल मल्टिप्लाइट सी फेक्टोएल मल्टिप्लाइट टू फेक्टोएल ठीक है अब इसको आप सम्मिलिफाइब कर लोगे कल्कुलेटर से आफ फेक्टोएल फाइंड कर लो और उसका अंसर है वह है और आपको दिख रहा है कि यहां पर कोई भी अल्फाबैट जो है रिपीट नहीं हो रहा इसका मतलब डिनोमेटर में हमारे बास क्या आएगा वन फेक्टोएल मतलब कुछ भी नहीं है ठीक है तो स्विव और स्विव हम क्या लेंगे नियुमेटर में यानिके पर डिनोमेटर कुछ भी नहीं लेखा अगला हमारे बास है ऑबजेक्ट अब इसके अंदर आपको दिखना है कि एन किसके बराबर है शिक्स की और यहां भी आपको दिख रहा है कि कोई भी अल्फाबैट रिपीट नहीं हो रहा तो सिंबल हम क्या करेंगे इसके लिए शिक ने 1234567 ठीक है और अब आपको यह दिखना है कि क्या कोई ऐसे अल्फाबैट है जो रिपीट हो रहे है तो एस यहां पर क्या हो रहा है रिपीट तो नंबर आफ एस जिसको हमने क्या दिया एन वन वो कितनी बार रिपीट हो रहा है टू टाइम्स ठीक तो उसका फामला गया बनेगा सेवन फेक्ट्वियल डिवाइड बाइट टू फेक्ट्वियल क्योंकि मैंने आपको बताया के टोटल अल्फाबैट को हम लिखेंगे नियुमिरेटर में और जो रिपीट हो रहे होंगे उसको कहा लिखेंगे डिनुमिरेटर में अब आप इसकी वैलो फाइंड कर के इन दोनों को आप डिवाइड करवा दो ठीक है मैंने डिवाइड यापर नहीं किया अब इन दोनों को कल्कुलेटर से डिवाइड कर दो तो यह हो जाएगा आपके पास टू यह फाइव और यह टू और साथ में आपके पास क्या जाएगा जीरो वेस ठीक है अगला अमारे बास जो सवाल है mathematics तो mathematics सि penalty में कितने यह तो है 11 अब आपको देखना है कि कौन लंट कितने बार रिपीत हो रहे हैं तो एम जो है दो बार हो रहे है इस के लावा टी जो है दो बार रिपीट हो रहे हैं इस अच्छा टी को मैंने दुभा लिग दिया कि क्या को और वेड़ है एंड के लावाट टी दो बार रिपीट हो रहा है एम दो बार अच्छा इसको आप ए बोल ग़ोग था ठीक है कि ए जो है कितनी बार रिपीट हो रहा है तो टो टो टलल हमारे पास कितना होगा 11 टेक्ट्री क्या हो रहा है तू टाइम्स रिपीट हो रहे हैं अब इसकी वालों को आप क्या करवाएं डिवाइट करवादें अब इतने सारे पार्ट में ने करवा दिए एक पार जो है आप इसको खुद कर लिएगा कि किस तरह आप इसको बनाओगे ठीक है सिंबल आपको हिंडे दे रहा हूं कि 12345678910 टैनल फबैड है एस त्री टाइम्स रिपीट हो रहे है एक टू टाइम्स रिपीट हो रहे है और इसके लाबा कोई और आपके पास क्या होगा तैन फेक्टू य डिवाइट बैट फेक्टू य ल मैटिप्लाइब बैट टू फेक तो टू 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 त्री त्री थी फाइफ शिक्स हौ मैनी अमंग डिस आर ग्रेटर दैन आपको इससे ग्रेटर दैन कितने नंबर होंगे यह भी आपको यहां पर बताना है ठीक है तो सॉलूशन सबसे पहले हमारे बात जो गिवन डिजिट से वह कितने हैं वह यह वान टो सब्सक्राइब आपको एडिजिट गिवन है तो एडिजिट नंबर ही आपको क्या करना है फॉर्म करना है इस सवाल को भी हम पिछले कि तरह बनाएंगे कि अब टूटल अल्फाबेट गिलने यहां पर कितने हैं या टूटल लेटर्स गिलने या टूटल डिजिट कह रहे आप इसको ठीक है विसको यहां पर डिजिट से लेट कर रहा हूं इसले मैं ने कहा तो वन टू थ्री फॉर फाइब सिक्स सेवन एड या हो रहा है और टू भी ट्री ट्रीट हो रहा है इसलिए मने क्या लिखा थ्री फैक्टोई यह इसको आप संब्लिफाइब कर लें तो आपके पास अंसर बन जाएगा वन हंडेट स्वारी वन हंडेट ट्वेंटी वेस ठीक है बाकि मैंने आपको बेसिक पढ़ाया वेचिस के अब यह मने किस्ता सम्लिफाइब कि एड का मतलब होता है एक फैक्टोई यह अम इसको एक एक करके मैं मैं जाते हैं थ्री फैक्टोई ले क्यों छोड़ गया तो आपको बोला है इस सवाल में कि इस नंबर से ग्रेटर कितने नंबर होंगे तो यह आपको बताना है अब इस फ्री फॉर फॉर फाइव six seven eight six से greater होना चाहिए ठीके तो इस नंबर से हमारे पाद जो ग्रेटर होगा उसको अब दिखते हैं बहुत धियान से इस नंबर से हमें क्या करना है बनाना है जो हमें given digits है अब इसके लिए आझ से अगर मैं आपर क्या करूं आ फर्स पोडिशन अगर में 2 रखता हो तो यह number इससे less हो जाएगा अगर में 3 रखता हो तब भी जो number बनेगा वो क्यों होता होगा इससे less हो जाएगा अगर में 5 रखता हो तब भी हमारे पास फैसना informed the इसका मतलब 6 की जगहाः पर पहले पहले डिजिट में मैं इस 6 को fix कर देता हूं ठीक है तो कि हमें 6 से greater चाहिए 6 से less तो चाहिए नहीं तो first digit में हम 6 के लावा बाकी कोई और number नहीं ले सकते हैं ठीक है हमसे वह सिफ 6 ही ले सकते हैं अगर हम इन में से कोई और digit लेंगे तो इससे क्या हो जाएगा less हो जाएगा तो मैंने क्या कि अब first digit पर six को fix कर दिया अब हमारे पास बच जाएंगे total seven digits ठीक है क्यों total हमारे पास eight है eight में से एक को मैंने क्या कर दिया है fix कर दिया है तो one two three four five six seven ठीक है अब seven digits में जो हमारे पास remaining बच गए इन numbers इनको हम क्या करेंगे simplify करेंगे ठीक है चुकि मैंने six को fix कर दिया है तो आप six को छोड़ दे अब इसके लावा जो बच गए उसको आप देके तो बच गए हमारे पास कितने बच रहे है total seven one two three four five six seven ठीक है seven digits बच रहे है तो हम numerator में किसको लेखेंगे seven factorial को और divide में चुकिए three times repeat हो रहा है और two भी three times repeat हो रहा है तो three ways question number 12 how many distinct permutation of letters of the word are possible how many will the two s together part one में और part two में आपको क्या कह रहा है separate ठीक है अगर together होगा तो कितने ways होगे मतलब s जो है आपके पास एक साथ दिखाएगा और अगर s separate होगा तो आपके पास कितने बनेंगे यह आपको बताना है ठीक है तो start करते हैं सबसे बहले आप गिने यहाँ पर के total alphabet कितने है one two three four five six seven eight nine total alphabet जो है हमारे पास वो कितने है nine है ठीक है तो जब मैं part one को बनाओगा अच्छा चीज़ और दिखले हैं पर कि number of s यहाँ पर जो है वो और number of e कितनी बार रिपीट हो रहे है two times तो मैं लिखा number of e जो है हमारे पास वो two times repeat हो रहे है और number of s जो हमारे पास वो कितने time repeat हो रहे है two times ठीक है अच्छा अब हम यहाँ पर condition apply कर रहे हैं part one condition when s together यानिके s हमारे पास क्या रहे है एक साथ रहे ठीक है तो इसके लिए हम क्या करेंगे together के लिए अगर यह s को हमें एक साथ रखना है तो इस दोनो s को हम एक ही मान लेते हैं ठीक है कि हमारे बास क्या है एसे यानिकि हम इसको fix कर लेते हैं जब इस दो s को में एक मान लूँगा तो हमारे पास total deals कितने थे 9 तो अब मैं इसको क्या consider करूँगा 8 ठीक है ताकि हमारे पास s क्या रहे एक साथ रहे अब जो इसको मैं 8 मान लूँगा तो मैंने आपको formula बताया कि numerator में हम क्या लिखते है total alphabet तो total alphabet हमारे पास कितने हो गए 8 क्योंकि s को मैंने एक ही मानब है इसलिए मैं इस पार दो consider नहीं करूँगा together में मैं सिवासिफ इसको दिखेंगा कि number of is ठीक है यानि कि number of e कितने बार repeat हो रहा है तो number of e हमारे पास two times repeat हो रहा है इसलिए मैं यापर क्या लिखूँगा सिवासिफ two factorial जैनिके जब भी आगे पिछी होगा वह एक साथ रहेगा क्यों दोरों को एक फियर मान लिए ठीक है अब आते हैं separate में ठीक है तो separate find करने के लिए when as separate अगर separate होता है एस तो इसको अब normal माने के n हमारा कितना है 9 है और e और s कितनी बार repeat हो रहा है दो बार repeat हो रहा है ठीक है तो इसका जो simple formula बनेगा वो क्या बनेगा 9 factorial divided by 2 factorial multiply by 2 factorial ठीक है यह हमारे पास normal formula बनेगा है बनता है लेकिन एक बात यहां पर आप समझें यह जो हम चीज़ find कर रहे है 9 factorial इसके अंदर हर एक possibilities है अब इस possibilities के अंदर ऐसा भी होगा कि एस different भी होगा एस एकसाथ भी होगा यहां पर क्योंकि कोई limit नहीं होगा आपके बार जितने वेस बन सकते हैं हो सकता है आप s e e n t i al लिखो या हो सकता है आप e s e t i al n लिखो यानि कि हम alphabet को जितनी बार आगी बच्छे कर सकते हैं वो हम लिखेंगे तो उसमें कई बार ऐस हो रहा होगा कि s जो है एक साथ आ रहा होगा अगर मैं इस चीस की बात करूं ठीक है क्योंकि यह हमें कोई limit नहीं बताता है separate है यह हमें total बताएगा कितने arrangement बन सकते हैं ठीक है तो अब इसके लिए हमें क्या करना होगा हमें देखना हो तो आपको यहां पर क्या बुलना path क्या होगा आपके पास separate होगा तो इसके लिए हम क्या करते हैं सब्सक्राइब क्या नहीं कर चुक्त हैं ठीक है कि डास किpos обрат नियुम्स यह आप इसको बने सब्ट्रेक कर वादिये अब आप डियरेक्ट कर सकतो कोई फ़ाइब नहीं पड़ता तो हमारे पास कितना बन जाएगा सेवन जीरो फाइफ जीरो वेज नेक्स हमारे बास है इन हाम डॉर बर आपके सब्सक्राइब आपके पास हो जाएगा सेवन फेक्ट्रियल और आप कर सकतो किसके बराबर है इन हामेनी वेज सेवन किंग बी अरेंज इना सर्कुलर की रेंग इस सवाल को मैं आपको अगले तो आज किनाल हम कुछन नमर ठाटीन तरह थे हैं उम्मीद करते हो कि आपको सुन मैं आओगा विडियो देखने के शक्रिया अल्लाफ आफिस